टीम इडिया ने बतोर चैंपियन किया इश्या कप खत्म फाइनल में डिफेंडिंग चैंपियन श्रिलंका को दी 10 फिकेट से मात लेकिन असली पिच्चर तो अभी बाकी है जिसमें हिट होना टीम इडिया के लिए बहुत ज़रूरी है और वो है वंडे वर्ल कप हलांकि ट्रेलर इश्या कप में देख चुका है जिसमें पूरी रोहित एंड कमपनी हिट रही है और शायद इसलिए अब भारती टीम के हर एक फैन को उमीद हो गई है कि ये टीम इंडिया वर्ल कप में भी ऐसा ही खेलेगी और भारत को तीसरी बार वर्ल्ड चैंपियन बनाएगी हलांकि वर्ल कप में ये सफर टीम इंडिया के लिए असान नहीं रहने वाला ये तो तैह है और वर्ल कप से पहले ही इंडिया को पांच चुनोतिया पार करनी है ये भी तैह है इसमें पहले तो 22 सितंबर से शुरू हो रही और शेलिया ये टीम के खिलाफ तीन मैचों की वंडे सिरीज रहेगी इसके मुकाबले 22 सितंबर 24 सितंबर और 27 सितंबर को भारत में ही खेले जाएंगे फिर इसके बाद होगा वर्ल कप के वाम अप मैचों का खास जिसमें इंडिया पहले 30 सितंबर को इंगलेंड के खिलाफ के लेगी फिर 3 अक्टूबर को नेदरलेंड के खिलाफ के लेगी इन पाँच चुनोतियों को पार करने के बाद रोहित एंड कंपनी के लिए शुरू होगा वर्ल कप का सफर या कहें असली परिक्षा की गड़ी क्योंकि इस बार भी वर्ल कप राउंड रोबिन तरीके से ही खेला जाएगा जिसमें भारत को सबी नो टीमों का सामना करना है और तो और इंडिया अपने वर्ल कप केमपेन का घाज भी अस्ट्रेलिया के खिलाफ ही करने वाली है इंडिया के एक बार सभी मैचों को देखे तो 8 अक्टूबर को भारत के सामने अस्ट्रेलिया होगी तो 11 अक्टूबर को भारत के सामने अफगानिस्तान फिर 14 अक्टूबर को भारत के सामने पाकिस्तान होगी तो 19 अक्टूबर को भारत के सामने बांगला देश तो महीं 22 अक्टूबर को भारत के सामने न्यूजिलेंड होगी तो 29 अक्टूबर को भारत के सामने इंगलेंड की टीम महीं 2 नवंबर को भारत के सामने श्रिलंकाई टीम होगी तो 5 नवंबर को भारत के सामने सौथ अफरीका की चुनोती फिर 12 नवंबर को भारत के सामने निदल लेंड्स की टीम होगी जो कि भारत के टीम का इस वर्ल कप में लेग स्टेज में आखरी मुकाबला होगा इन सबी मैचों में टीम इडिया के हर एक खिलाडी से बेस्ट की उमीद रहेगी लेकिन उस से पहले इन खिलाडियों को औस्टेलिया के खिलाफ हाली में शुरू होने वाली बंडे सिरीज में भी बेस्ट देना होगा हना कि अभी तक उस्ट्रेलिया के खिलाफ सिरीज के लिए इंडिया के स्क्वैट का एलान नहीं हुआ है लेकिन उमीदे पूरी हैं कि वर्ल्ल कप में खेलने वाले किलाली ही इस सिरीज का हिस्सा रहेंगे तो देखते हैं कि क्या कुछ टीम इडिया वर्ल कप से पहले इन पास चुनोतियों में कर पाती है और अपने परिक्षा में कितनी सफल रहती है Bureau Report Sports तक